कि हैं दोस्तों तो आज के इस नहीं वीडियो में आप सभी का स्वागत है सो गाइज गूगल विक्सल 3A और 3A एक्सल के बात अभी गूगल तैयारी में है कि वो नया Android स्मार्टफोन लॉंच करेगा जन्द ही जो कि दोस्तों आने वाले समय में आप सभी को देखने को में लगा जो की होने वाला है गूगल पिक्सल 4 तो आज हम इसके बार में डिसकर्स करेंगे इसके प्राइस स्पेसिफिकेशन और फीचर्स के बार में तो प्लीज वीडियो को एंट तलक देखते रहे हैं ताकि आप कोई भी इन्फोर्मेशन मैस ना कर ऐसे वीडियो को स्टार्ट करते इसके डिजाइन से तो हमइं इसमें इसमें यूमर two फटारा हमें इसमें देखने को मिला तो काफी餅 ब्की इसले शॉसर जो कि हमें इससे पहले Samsung Galaxy S10 में देखने को मिलाता साथी में इसका जो main highlight होने वाला है वो है इसका camera setup क्योंकि हमें square camera setup देखने को मिलेगा जो कि हमें इससे पहले इससे पहले नहीं पर दोस्तों इसके बाद हमें जो iPhone 11 में देखने को मिलने वाला है साती में Google Pixel 4 में हमें dual camera setup मिलेगा जो कि इससे पहले हमें Google के किसी भी phone में देखने को नहीं बिलाता और जैसे कि हम सभी को पता है कि Google ये camera centric device है तो ये काफी अच्छा experience होने वाला है dual camera setup के साथ सो गाइस बात करें इसके processor और इसके hardware के बार में तो हमें Snapdragon 855 processor मिलेगा और of course ये 5G technology के साथ आएगा और साती में दोस्तों इसमें जो big change होने वाला है वो है इसके speaker grills क्योंकि हमें इस बार Google Pixel 4 और 4 XL में bottom में speaker grills देखने को मिल जाएंगे जो कि dual setup होने वाला है speakers का बात करें इ ये इसका जो base variant होगा वो होने वाला है 4GB RAM 64GB और इसका जो higher variant होगा वो होने वाला है 6GB RAM 128GB storage के साथ इसके pricing के बार में तो जैसे कि हम सभी को बताएगे Google के phones की pricing काफी high होती है तो ये अंदाजा लगाना काफी मुश्किल है कि कि किस price range में launch होगा और chances बनते हैं कि ये 60,000 के price range में launch होगा ये कुछ था Google Pixel 4 के बार में अगर आगे कुछ लिक्स निकल के आते तो मैं आप तक जरूर पहुचा होगा तो प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें थैंक्यू